Hello friends, welcome to your own channel Civils Taiyari. आज की कॉम्प्रिहेंसिव न्यूज़ एनालिसिस में आप सबका स्वागत है। कॉम्प्रिहेंसिव न्यूज़ एनालिसिस शुरू करने से पहले डेली आंसर राइटिंग चैलेंज के क्वेश्चंस को देखेंगे। यहाँ पे सिर्फ अब एक क्वेश्चन मैं आजकल दे रही हूँ क्योंकि हमने एक स्टैटिक क्वेश्चन भी देना शुरू किया है। स्टैटिक क्वेश्चन कहाँ मिलेगा? स्टैटिक क्वेश्चन आपको जो है आपको आपके Telegram channel at the rate Civils Taiyari पे मिलेगा। वहाँ पे मैं आपको पहले दिन क्वेश्चन दूंगी, आपको क्वेश्चन को ट्राई करना है, दूसरे दिन आपको उसका आंसर दिया जाएगा। नेक्स्ट डे आपको जो है एक सैंपल आंसर दिया जाएगा। यहाँ पे हम करंट वाले का सैंपल आंसर इसलिए नहीं देते हैं क्योंकि डिटेल में हम जो है उस आर्टिकल को डिस्कस कर रहे हैं, जिससे कि आप ब्रेनस्टॉर्मिंग करके बेहतर से बेहतर आंसर बना सकें। और सिमिलरली अगर हम स्टैटिक क्वेश्चन की बात करें तो आंसर आपको नेक्स्ट डे दिया, दिया जाता है, जैसे कि आप आंसर ऑलरेडी लिख चुके हैं, उसके बाद आप इवेलुएट कर सकते हैं कि कौन-कौन से पॉइंट्स आपके रह गए थे। उसके अलावा अगर आपने आंसर लिख लिया है तो आप हमारे Telegram के हमारे ग्रुप पे डाल, डाल सकते हैं, at the rate Civils Taiyari group. वहाँ पे आप आंसर जो है अटेम्प्ट करके पोस्ट कर सकते हैं, जिसको मैं इवेलुएट करके आपको दे दूँगी। सैम्पल आंसर मिलेगा प्लस इवेलुएटेड आंसर भी आपको मिल जाएगा। सो, जिससे कि आपको जो है मेंस में बिल्कुल प्रॉब्लम ना हो, करंट और स्टैटिक दोनों के लिए हम रेडी रह सकें। तो चलिए पहला आज का जो क्वेश्चन हमें देखना है वो है China and Iran's 400 billion deal, dollar 400 billion deal and subsequent shelving of Indian led Chabahar Zahedan train, uh, train project by Iran seems a strategic setback for India. Critically examine the strategic implications of events unfolding in Iran. तो चीन और ईरान का की 400 बिलियन डॉलर की डील हुई है और उसके बाद ईरान द्वारा भारतीय नेतृत्व वाली चबहार जाहिदान ट्रेन परियोजना को ठंडे बस्ते में डालना भारत के लिए एक रणनीतिक झटका है। ईरान में होने वाली घटनाओं की रणनीतिक निहितार्थ की गंभीर रूप से जांच करें। So this is very very important. आज इसको जो है हम ओ आर एफ प्लस हमारा जो The Hindu है उससे करेंगे इस वाले आर्टिकल को। उसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल हमें डिस्कस करना है कि चाइना का में क्या स्ट्रैटेजी चल रही है इंडिया को लेकर के, चाइना किस तरह की स्ट्रैटेजीज बना रहा है, तो वो भी बहुत अच्छा आर्टिकल The Hindu में आया है, उसका डिस्कशन करेंगे और बाकी के आर्टिकल्स का भी डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
सो गाइज बेसिकली आंसर आपको देखना है, बट अगेन हम इसको बहुत डिटेल में जो है डिस्कशन करेंगे, या क्या स्ट्रैटेजिक एग्रीमेंट हुआ है, इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या इसका इंपॉर्टेंस हो सकता है, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे हम। और The Hindu में आया है उसका भी डिस्कशन करेंगे। देखिए क्या हुआ इंटरनेशनली, क्या हुआ जिसके बारे में हमें डिस्कशन करना है। चाइना को बेसिकली जो है इंटरनेशनल कम्युनिटी से उसके एग्रेसिव स्टैंड के लिए बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है, जो कि उसने हिमालयाज़ में किया था, मतलब लद्दाख में किया। साउथ चाइना सी में ऑलरेडी यूएसए की जो दो बड़े बड़े वेसल्स हैं जो यूएस शिप कैरियर्स हैं वो जो है अपनी एक्सरसाइजेस कर रहे हैं। उसके अलावा ब्रिटेन भी अभी अपने जो है एक नेवल शिप को भेजने वाला है एक्सरसाइज के लिए साउथ चाइना सी में। तो साउथ चाइना सी में उसके चाइना के ऊपर प्रेशर जारी है। जापान ने जो है सेनकाकू आइलैंड्स के, के का जो नेम वगैरह है वो चेंज किया है। तो अगेन जापान को लेकर के सेनकाकू आइलैंड जिसको जो है दुयो आइलैंड कहता है चाइना, वहाँ पे प्रेशर जारी है जो कि ईस्ट चाइना सी में लाई करता है। उसके अलावा हिमालयाज़ में अल्टीमेटली जो है इनको डिसएंगेज करना पड़ा, पीछे जाना पड़ा। तो ये एक जो है एक तरह से चाइना की स्ट्रैटेजिक हार देखी जा रही है यहाँ पे। तो इन सबने जो है चाइना बीजिंग के बीजिंग के जो रिलेशंस हैं स्पेसिफिकली ईरान के साथ, इसको मजबूत करने में कहीं ना कहीं प्रेशर डाला है। ईरान अपने आप में एक परियाह है, मतलब कि आइसोलेटेड कंट्री है और ये इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर डाल, डाला जा रहा है यूएसए की तरफ से, क्योंकि सैंक्शंस लगाए गए हैं और मिलिट्री ऑप्शंस जो है काफ़ी लिमिटेड हैं ईरान के पास। फाउंडेशन जो है इस डील की वो बीजिंग और तेहरान के बीच में शी जिनपिंग के 2016 के विजिट के दौरान डाल दी गई थी। रिपोर्ट्स की अगर माने तो बीजिंग और तेहरान ऑलमोस्ट जो है कंक्लूड करने वाले हैं अपनी एक्सटेंसिव ट्रेड और मिलिट्री पार्टनरशिप जो ऑलमोस्ट 400 बिलियन डॉलर्स की होगी। ईरान के लिए ये डील जो है काफ़ी एक बहुत बड़ी लाइफलाइन, Economic लाइफलाइन लेकर के आएगा। ईरान इस वक्त डेस्परेट है मनी के लिए। ईरान जो है कि because of sanctions, USA की सैंक्शन की वजह से ईरान की जो माली हालत है काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। ईरान ऑलरेडी जो है चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का हिस्सा है और यहाँ पे चाइना ने जो है अनाउंस किया था सितंबर 2019 में कि वो इन, उसका इंटेंशन है कि चाइना के ईरान के अंदर 400 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करे उसके ऑयल, गैस इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में। ये जो मासिव इन्वेस्टमेंट करेगा चाइना, इससे जो है वेस्ट के लिए काफ़ी बड़ा एक चैलेंज है, डायरेक्ट चैलेंज है और इवन इंडिया के लिए एक बड़ा चैलेंज है। अमेरिका की Economic माइट रीजनल और ग्लोबल स्टेज पर तो है, बट नए जो है जियोपॉलिटिकल फ्लैश पॉइंट्स क्रिएट कर रहा है बीजिंग, जैसे कि वो एक्सपेंड कर रहा है अपनी रीच को वर्ल्ड में। बीजिंग का अपना बेस है जिबूती के अंदर, ऑपरेशंस हैं इसके ग्वादार पोर्ट में जो कि पाकिस्तान में लाई करता है, और फिर नेवल पोर्ट के लिए ये अपने आप को नेवल पोर्ट्स बिल्ड करने की कोशिश कर रहा है ऑल ओवर, हम पैसिफिक देखें या फिर इंडियन ओशन देखें तो। ईरान चाइना की जो डील है ये काफ़ी वेल टाइम चिमेरा, चिमेरा का मतलब होता है कि एक जो हम कह सकते हैं इसको कि आ, आ, मतलब दो चीज़ों से मिलके कोई चीज़ बनती है ना, दो जो डाई, डी, दो अलग अलग चीज़ों के डीएनए अगर मिक्स हो जाए उसको हम चिमेरा बोलते हैं। तो एक ये एक वेल्ड टाइम जो है आप कह सकते हैं पार्टनरशिप है, जिसके जो डिटेल्स होंगे वो धीरे धीरे आने शुरू हुए हैं, रिपोर्ट्स आ रही हैं अभी ईरान से।
और जहाँ पे जो रिपोर्ट्स आई हैं उनका कहना है कि उनको 18 पेज का जो प्रपोज्ड एग्रीमेंट है वो हाथ पड़ा है और रिपोर्ट्स ये सजेस्ट करती हैं कि as a part of the deal geo strategically important जो किश आइलैंड है जो कि पर्शियन गल्फ में लाई करता है और स्ट्रेट ऑफ होर्मुज में लाई करता है, उसको चाइना को सेल किया जाएगा। बट ये क्लेम जो है ईरानियन ऑफिशियल्स के द्वारा रिफ्यूट किए जा चुके हैं, मतलब उन्होंने मना कर दिया कि ऐसा कुछ नहीं है। यूएसए और चाइना की जो टसल है उसमें जो है ईरान अब एक नई एंटिटी के रूप में एंटर कर चुका है और यहाँ पे एक नया चैलेंज है हमारे लिए, मतलब दिल्ली के लिए, क्योंकि हम काफ़ी टाइम से कोशिश कर रहे थे कि अपने यूएसए के और ईरान के जो रिलेशंस हैं उनको बैलेंस कर कर सकें। Popular consensus president Donald Trump की पॉलिसी के लिए ये था कि मैक्सिमम प्रेशर डालिए ईरान में, जिससे कि जो रिलेशंस हैं वो ऑलरेडी जो है साउर हो सके ईरान के बाकी कंट्रीज़ के साथ, और उस वजह से इंडिया के जो रिलेशन थे वो भी काफ़ी जो है बहुत पुश हो गए थे साइड में। और इनफैक्ट हमारा जो एक रिलेशनशिप ओबामा के टाइम पे अगर हम देखें, बराक ओबामा के टाइम पे हमारी रिलेशनशिप ईरान के साथ अच्छी थी, क्योंकि हमें चाबहार पोर्ट को लेकर के डेवलपमेंट करने का मौका मिल गया था। तो उस वक्त जो है हमारी कोशिश थी कि हम ऑयल का ट्रेड, अपने जो ऑयल का एक दूसरी ऑप्शन है वो जारी रखें ईरान के थ्रू। और ईरान की जो इंडिया की जो पोजीशन थी ईरान के विज़-अ-वी वो ये थी कि रिजीम को थोड़ा सा हम नज करें एग्रीमेंट के लिए, जिसकी वेस्ट के साथ एग्रीमेंट किया जा सके। जब आ, इंडिया को जो है यूएसए की लाइन में आना पड़ा, जब आ, एक नैरेटिव क्रिएट किया गया था पी फाइव प्लस वन जो कंट्रीज़ हैं उसमें ऑयल ट्रेडिंग को कर्व करने के लिए, इनिशियली जो है हमने डिसअलाउ कर दिया था ईरानियन बैंकर्स को कि वो अपनी ब्रांचेस मुंबई में ओपन करें। तो ये चीज़ें जो है तेहरान को पहले से ही अच्छी नहीं लग रही थी। ट्रंप ने जब विड्रॉ कर लिया यूएसए मतलब ईरान की डील से 2018 में, उस जो कि उसने 2015 में बड़ी मुश्किल से साइन की थी और बहुत डिफ़िकल्ट नेगोशिएशन के बाद साइन की थी, इससे जो एक लॉबी थी, कंजर्वेटिव लॉबी ईरान के अंदर, वो काफ़ी ज़्यादा जो है बोल्डन हो गई थी। और यहाँ पे जो ईरान की गवर्नमेंट थी उसको बहुत ज़्यादा जो इस लॉबी से बहुत ज़्यादा प्रेशर का सामना करना पड़ा। और यहाँ पे ये जो विड्रॉल था यूएसए का, ये एज अ बिट्रेयल देखा गया ईरान के द्वारा। प्रेसिडेंट हसन रूहानी और फॉरेन मिनिस्टर जावेद ज़ारिफ, इनकी जो इनकी ये एक तरह से इन लोगों का जो है पर्सनल स्ट्रैटेजिक लॉस के रूप में इस डील के लॉस को देखा गया था। उसके बाद जैसे ही जो ट्रंप हैं उन्होंने विड्रॉ किया, उसके बाद सैंक्शंस जो है वापस लगा दिए गए थे इस रीजन के ऊपर, जो कि स्ट्रैटेजिकली और जियोपॉलिटिकली काफ़ी अगर आप देखें तो ये कंट्री बहुत रिच नहीं है, बस ऑयल के रिसोर्सेज हैं। और यहाँ पे जो है इवन जो एसेट बिल्डिंग के ऊपर भी सैंक्शंस लगा दिए गए थे, जिससे कि इंडिया को एक प्रेशर झेलना पड़ रहा था। और इंडिया एज ए रिजल्ट अपनी जो हमारी डील थी जिससे कि हम रेलवे लाइन बिल्ड करना चाह रहे थे, उसको बिल्ड करने में हम सक्षम नहीं हो पाए। इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया एक एक्सटेंसिव इकोनॉमिक और सिक्योरिटी पैक्ट को साइन किया इंडिया ने ईरान के साथ और चाइना के साथ, सॉरी इंडिया के लिए जो स्ट्रैटेजिक पैक्ट साइन हुआ ईरान और चाइना के साथ, उस वो हमारे लिए बहुत क्रिटिकल कंसर्न्स को खड़ा करता है। चाबहार पोर्ट की अगर हम बात करें तो इसको हमने अपने स्ट्रैटेजिक मैग्नम ओपस के रूप में देखा था। स्ट्रैटेजिक एक हमारा ये पोर्ट था ईरान के अंदर, जो कि हमारे लिए ब्रिज का के रूप में एक्ट करता बिटवीन इंडिया, ईरान, अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया। सेंट्रल एशिया तक हमारे लिए ये ब्रिज के रूप में एक्ट कर रहा था। ये पोर्ट जो है ग्वादर के को के पोर्ट को जो है काउंटर बैलेंस करने के लिए डेवलप किया गया था और ये जो है इसको जो ग्वादर पोर्ट की अगर आप बात करें तो ये चाइना के द्वारा बिल्ड किया गया है, चाइना के सीपीईसी डिज़ाइन के तहत बिल्ड किया गया है। चाबहार और ग्वादर में केवल 172 किलोमीटर का डिस्टेंस है और दोनों चाबहार और ग्वादर पोर्ट पोस्चर किए गए थे as a sister port by Tehran and Islamabad. ये जो टैक्टिक है जो कि अडॉप्ट की गई है ईरान के द्वारा, जहाँ पे वो जो है एक नैरेटिव के रूप में, मतलब इंडिया की को चेंज, इंडिया के पब्लिक नैरेटिव को चेंज करने के लिए चाइना को और पाकिस्तान को भी साथ लेके चलना चाहता है। इसको जो है Farzad B natural gas project के वक्त भी अप्लाई एम्प्लॉय किया गया था, जो कि यूएनजी ओएनजीसी विदेश के द्वारा डिस्कवर की गई थी और फिर जो है financial difficulty, bureaucratic red tapism, इन सब में जो है फंस गई थी और बाद में इंटरनेशनल सैंक्शंस में फंस गई थी। अनअनाउंस्ड अराइवल जो था ईरानियन डेलीगेट्स का न्यू दिल्ली में, और रिपोर्ट से एलूड करना कि बाकी जो कंट्रीज़ हैं बेनिफिट कर रही हैं इंडिया के जो है इन्वेस्टमेंट में के ना आने से, इनको जो है use as a pressure tactic use किया गया था। ईरान ने कहा था कि वो वेट नहीं करेगा इंडिया का फरजाद बी गैस प्रोजेक्ट के लिए, जो कि 2019 में तेहरान ने सो, ये जो प्रेशर टैक्टिक थी ये इंडिया को प्रॉड करने के लिए कही करी गई थी ईरान के द्वारा और इसमें ये सक्सेसफुल भी हुए थे। अगर हम रिसेंटली की अभी जो रिपोर्ट्स आ रही हैं ईरान से, वो ये आ रही हैं कि ईरान ने डिसाइड किया है कि वो रेल प्रोजेक्ट को अकेले बिल्ड करेगा, जो चाबहार और ज़ाहिदान के बीच में बिल्ड होना था उसको अकेले बिल्ड करेगा, क्योंकि इंडिया की तरफ से फंडिंग डिलेज आ रहे हैं। ये जो गैप्स हैं ये हमेशा जो है ऐसे नहीं थे। इंस्टीट्यूशंस जैसे कि ईरानो हिंद फ्रेंडशिप शिपिंग कंपनी, जिसको 46 इयर्स पहले डेवलप किया गया था, बनाया गया था, उसको जो है कोलैप्स करने दिया गया दोनों कंट्रीज़ के द्वारा टू थाउजेंड ट्वेल्व में, क्योंकि सैंक्शंस आ गए थे। तो ये रिमाइंडर है कि हमारे जो पास्ट सक्सेसेस थे वो हुए भी थे, बट अगेन कहीं ना कहीं ये जो सैंक्शंस है यूएसए की तरफ से, ये हमारी जो रिलेशनशिप है इसको वीकन करने का काम कर रहे हैं। अब हम चाबहार के डेवलपमेंट्स की बात करें तो यहाँ पे फाइनेंशियल, पॉलिटिकल, डिप्लोमेटिक जो है काफ़ी ड्यूरेस आई हैं, काफ़ी ज़्यादा प्रेशर्स आए हैं दोनों इंडिया और ईरान दोनों की तरफ, क्योंकि और ये एक यूएस यूएसए प्रेशर है।
सैंक्शंस को लेकर के। और ये क्या क्या अगर हम बात करें ये जो प्रोजेक्ट है काफ़ी लेजिटिमेट प्रोजेक्ट है और लेजिटिमेट जो है ये फंडिंग करता है ईरान को। यहाँ पे कोई फंडिंग जो है किसी और रीज़न के लिए नहीं की जा रही है। तो 2019 में यूएसए ने अपनी रिटर्न एश्योरेंसेस दी थी कि वो इंडिया को वेवर देगा अगर हम जो है पोर्ट डेवलपमेंट के लिए कोई भी परचेज कर रहे हैं तो। बट ज़्यादातर सप्लायर्स यूरोपियन और चाइनीज़ थे। उनका नाम, उनको ये डर था कि उनका नाम जो है यूएसए की ब्लैक लिस्टिंग में आ जाएगा, तो इस वजह से जो प्रोजेक्ट है वो फर्दर डिले हो गया। चाबहार की बात करें और इंडिया के बैलेंसिंग एक्ट की बात बात करें यूएसए के साथ, तो ये गेम चेंजर रहा अफगानिस्तान में, और क्योंकि यहाँ से अफगानिस्तान को भी एक पोर्ट का एक्सेस मिल रहा था। फरवरी 2019 में पहला जो लोड था अफगानिस्तान के लिए गुड्स का गया था चाबहार के थ्रू। इससे जो है हाईलाइट हुआ था कि इकोनॉमिक यूज़ है, इससे काफ़ी ज़्यादा यूज़ है अफगानिस्तान के लिए इस पोर्ट का, और इससे अफगानिस्तान को जो है काफ़ी स्टेबिलिटी प्रोवाइड होगी। और यूएसए जो कि अभी करंटली नेगोशिएट कर रहा है तालिबान से निकलने के लिए, उसके लिए जो है एक एडवांटेज मिलेगा चाबहार पोर्ट से। शायद यही रीज़न था जो कि चाबहार को एक इन प्रिंसिपल जो है नॉट दी गई थी और सैंक्शंस के बाहर रखा गया था। चाबहार उनमें से कुछ इंटरनेशनल ट्रेड रूट्स में से है जो कि अफगानिस्तान इकोनॉमी के लिए ऑपरेशनल है, और यहाँ पे अगर इंडिया को सैंक्शन कर दिया जाता है तो ये काफ़ी मायोपिक रहेगा इवन फॉर ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन। अगर इसको ऑपरेट नहीं करने दिया जाता इंडिया के द्वारा तो ये ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के लिए काफ़ी जो है छोटी सोच के वो दर्शाएगा। तो कंसेंसस ये था कि यहाँ पे जो अगर यूएसए अगर विड्रॉ करता है तो ऐसे में इंडिया को जो है चाबहार पोर्ट डेवलप करने देना चाहिए, हाईवे डेवलप करने देना चाहिए और रेल प्रोजेक्ट जो है वो डेवलप करने देना चाहिए। बट यहाँ पे जो एक प्रॉब्लम रही है कि हमारे जो थर्ड पार्टी जो भी लोग हैं जो जो कि इस के लिए हमें रॉ मटेरियल प्रोवाइड करेंगे, उन्होंने थोड़े से हाथ खींचे हैं, जिस वजह से इंडिया को जो है प्रॉब्लम हुई है फंडिंग की और प्रॉब्लम हुई है इसके डेवलपमेंट की, टाइमली डेवलपमेंट की, क्योंकि इसको डेवलप करना था मार्च 2020 तक ये डेवलप होना चाहिए था। अगर हम चाइना की बात करें तो चाइना भी जो है डॉलर से बाहर निकलने के लिए कुछ और जो है चीज़ें देख रहा है जिससे कि वो इंटरनेशनल ट्रेड कर सके, क्योंकि जितने जब तक dollar as an international trade का माध्यम रहेगा तब तक जो है यूएसए और चाइना का जो एक स्ट्रैटेजिक कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं स्ट्रैटेजिक भिड़ंत है, वो उसमें चाइना को हमेशा लोअर हैंड रहेगा क्योंकि यूएसए के पास डॉलर का एडवांटेज आ, आ जाता है। तो ऐसे में चाइना जो है स्टॉक पाइलिंग की कोशिश कर रहा है पेट्रोलियम रिजर्व्स को लेकर के और बहुत एग्रेसिवली पेट्रोलियम के रिजर्व्स और रिफाइनरीज को परचेज कर रहा है अब्रॉड। नाइन्टी फोर जो चाइना का सबसे बड़ा पार्टनर है ऑयल का वो सऊदी अरबिया है। यहाँ पे जो इम्पोर्ट था सऊदी अरेबियन ऑयल का चाइना ने काफ़ी तेज़ी से किया है। सऊदी अरेबिया के अलावा दूसरा जो इनका सबसे बड़ा ऑयल सप्लायर है वो रशिया है और ईरान नहीं है। ऐसे में रशिया और चाइना दोनों ने जो है काफ़ी कंसंट्रेट तरीके से काम किया है ईरान को प्रोटेक्ट करने के लिए अगेंस्ट फ्रेश यूएस सैंक्शंस। यहाँ पे ईरान की अगर हम बात करें तो यहाँ पे रशियन एंगल भी आता है, जहाँ पे भी यूएसए जो है अपनी हेगमनी दर्शाने की कोशिश करेगा, रशिया ऑलरेडी उसको चैलेंज करने की कोशिश करता है। तो अगेन यहाँ पे जो है रशिया और चाइना दोनों कोशिश करते हैं कि ईरान को जो है सैंक्शन से बचाया जा सके। इंडिया के लिए इसका क्या स्ट्रैटेजिक वो होगा, स्ट्रैटेजिक मैन्यूवर क्या होगा या इंडिया के लिए स्ट्रैटेजिक क्या पोजीशन हो सकती है। देखिए ऑलमोस्ट वॉर लाइक सिचुएशन है चाइना के साथ लद्दाख में और एक इंस्टीट्यूशनलाइज्ड स्लाइड है यूएसए की तरफ। ये पोटेंशियली जो है हमारे लिए एक जो प्राइस आएगा ये ईरान के रूप में आ सकता है, हमें ईरान को गिव अप करना पड़ सकता है। मोडालिटीज़ जो ईरान और चाइना की स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप की हैं ये इंडिया के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगी हमारी जो है as a part of Tehran relationship, और साथ साथ ये ये जो है इंपॉर्टेंटली रहेंगी चाइना के एक्सेस के लिए इंडियन ओशन रीजन में, क्योंकि ये फाइनली चाइना को जो है कनेक्ट कर देगा ग्वादर जिबूती को जो है कनेक्ट करके, और कहीं ना कहीं ईरान में भी चाइना का जो वर्चस्व है वो कायम करने की कोशिश करेगा। तो हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे चाइना जो है इंडियन ओशन को डोमिनेट करने की कोशिश कर रहा है। इसलिए जो है हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि ये जो अपकमिंग यूएस इलेक्शंस है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर ट्रंप की विक्ट्री होती है तो ईरान जो है लाइमलाइट में रहेगा, और जो बिडेन की विक्ट्री होती है तो हो सकता है कि जे सी ओ पी ओ ए जो कि इसके जब ये वाइस प्रेसिडेंट थे उस वक्त साइन की गई थी, तो इससे जो है कुछ रिलीफ मिल सकता है। और एक जो स्ट्रैटेजिक डॉक्यूमेंट है जिसमें जो न्यू दिल्ली और यहाँ पे ईरान का जो इंगेजमेंट है ये जो है दोबारा हो सकता है कि रीवर्क हो। तो सब कुछ कहाँ सुना जाए तो उसके बाद भी ईरान फाइनली जो अभी जो भी चीज़ें चल रही हैं अनफोल्ड हो रही हैं जिस तरह से इवेंट, उसमें एक बहुत बड़ा हाथ होगा कि कौन जीत के आता है यूएसए में। अगर यूएसए में ट्रंप जीतता है तो डेफिनेटिवली जो एक इंडिया है वो धीरे धीरे कट जाएगा ईरान से। बट अगर जो बिडेन की जीत होती है तो कहीं ना कहीं तो कहीं ना कहीं ये इंडिया को और इवन यूएसए को एक मैन्यूवरिंग स्पेस मिलेगा ईरान के अंदर। ईरान को अगर हम लूज़ कर देते हैं, आइदर जो है इंडिया लूज़ कर देता है या फिर इनडायरेक्टली अगर यूएसए लूज़ कर देता है, तो ये एक बहुत बड़ा स्ट्रैटेजिक एडवांटेज होगा चाइना को एंड इनडायरेक्टली रशिया को भी एक बहुत बड़ा स्ट्रैटेजिक एडवांटेज होगा। तो देखना पड़ेगा कि आगे ये क्या किस तरह से सिचुएशंस अनफोल्ड होती हैं। बट एक चीज़ हम क्लियरली कह सकते हैं कि ये एक अपॉर्चुनिटी है जो हमने लूज़ कर दी है। यहाँ पे हमारे पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी थी डोमिनेट करने की अफगानिस्तान में एंड सब्सिक्वेंटली सेंट्रल सेंट्रल एशिया में, जो कि अभी फ़िलहाल जो है चाइना के और रशिया के स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस में आते हैं। तो वहाँ पे हम अपनी कनेक्टिविटी बना सकते थे, जो कि अपॉर्चुनिटी हमारी लूज़ हो चुकी है। गाइस नेक्स्ट आर्टिकल हमें देखना है लॉस्ट अपॉर्चुनिटी। वो इसी जो हमने अभी देखा पूरा स्ट्रैटेजिक डील जो देखी थी इसी से रिलेटेड है। और इसमें कहा गया है कि
अगर हम चाबहार को कनेक्ट कर देते तो छबा चाबहार का जो एक अगर हम बात करें तो चाबहार ये फलक्रम में था हमारी outreach to Russia and Central Asia, इससे कनेक्टिविटी, एनर्जी सप्लाईज वगैरह सेंट्रल एशिया में बढ़ सकती थी। चाइना ने सॉरी पाकिस्तान ने ऑलरेडी इंडिया का जो एक्सेस है अफगानिस्तान में वो नॉर्थ से ब्लॉक कर रखा है, तो बाई लैंड हम जो है अफगानिस्तान में डायरेक्टली रीच नहीं कर सकते। ऐसे में हमारे पास एक ऑल्टरनेटिव था, चाबहार ने एक ऑल्टरनेटिव हमें प्रोवाइड किया था। चाबहार को हम जो है ज़ाहिदान की जो ट्रेन लाइन है उससे लिंक कर देते हैं। ज़ाहिदान जो है अफगानिस्तान के जस्ट बॉर्डर के अक्रॉस है, तो एकदम हम अफगानिस्तान बॉर्डर पे पहुंच जाते हैं। तो इससे जो है हमारी एक कनेक्टिविटी जो है बनी रहती अफगान फ्रॉम ईरान टू अफगानिस्तान। एक और हमने जो है ऑलरेडी जो चीज़ हम डेवलप कर चुके हैं वो हाईवे प्रोजेक्ट है, तो हाईवे भी है जहाँ से हम जो है सीधे अफगानिस्तान तक पहुँच सकते हैं। तो अब चाबहार पोर्ट हम डेवलप कर चुके हैं, हाईवे हम डेवलप कर चुके हैं। ये जो रेलवे लाइन थी बिटवीन चाबहार एंड ज़ाहिदान, इसको जो है शेल्व कर दिया गया है अभी ईरान के द्वारा। और ईरान का कहना है कि इंडिया फंडिंग नहीं कर रहा, इस वजह से जो डिलेज है फंडिंग, इस डिलेज की वजह से ईरान को खुद ही डेवलप करेगा। बट जो ईरान के पास इस वक्त इतने पैसे नहीं हैं, तो इनडायरेक्टली ये जो फंडिंग होगी, ये फंडिंग जो है चाइना के द्वारा की जाएगी। चाइना ने अभी रिसेंटली जो है 400 बिलियन डॉलर की डील साइन की है, आ, साइन कर रही है, इन टॉक्स है। हमने अभी देखा था कि ये इन टॉक्स है ईरान के साथ। एंड चाइना का ये जो पैसा है इसका एक सब्सटेंशियल पार्ट जो है रेलवे लाइन को डेवलप करने में बनेगा। उसके अलावा चाइना एक रिफाइनरी प्रोजेक्ट भी खोल रहा है जो कि चाबहार के काफ़ी क्लोज है, तो अल्टीमेटली वहाँ से जो ऑयल प्रोडक्ट्स हैं वो चाबहार तक आएंगे। तो इससे क्या हो सकता है कि इससे जो चाइनीज़ सोल्जर्स हैं वो भी हो सकता है चाबहार तक आएँ, एटलीस्ट ग्वादर तक तो आएंगे ही। जो और ग्वादर हम अभी देखा, हमने अभी देखा ये केवल चाबहार से 170 किलोमीटर के आसपास दूर दूरी पर है। तो यहाँ पे एक हमारा जो स्ट्रैटेजिक एडवांटेज था पूरा ईरान से लेकर के सेंट्रल एशिया तक, वो स्ट्रैटेजिक एडवांटेज अब हम लूज़ होते हुए नज़र करते हुए नज़र आ रहे हैं, बिकॉज कि हमारे हाथ से ये जो प्रोजेक्ट है ये जा चुका है। अभी हमने देखा था कि ये जो प्रॉब्लम्स हैं ये बेसिकली इसलिए हुई थी क्योंकि आ, हमने जो है फंडिंग नहीं कर पाए हैं, टाइमली फंडिंग नहीं कर पाए हैं। आ, जो फॉरेन मिनिस्टर थे ईरान के, इन्होंने जो है न्यू दिल्ली की विज़िट की थी जनवरी में इस साल। उन्होंने उस वक्त भी इन्होंने कहा था कि फंडिंग को आप लेकर के आइए जिससे कि कनेक्टिविटी लेकर दी जाए, बट इंडिया की तरफ से थोड़े से डिलेज आए हैं। अब ये न केवल ईरान की बात है, बाकी कंट्रीज़ में भी, जैसे कि आप भूटान की बात कर लें या फिर म्यांमार की बात करें जहाँ पे हम जो है रोड कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स चला रहे हैं, तो सभी फॉरेन कंट्रीज़ का आउटसाइड इंडिया ये एक शिकायत रहती है कि इंडिया की तरफ से जो प्रोजेक्ट्स हैं वो टाइमली मैनर में कंप्लीट नहीं किए जाते, सात आठ दस साल लग जाती हैं और इतना जो है फॉरेन कंट्रीज़ वेट नहीं कर सकती। इसी वजह से इंडिया को जो है इस तरह के प्रोजेक्ट्स लूज़ करने पड़ते हैं। बट इस बार जो हमने प्रोजेक्ट लूज़ किया है ये काफ़ी बड़ी एक अपॉर्चुनिटी है जिसको हमने मिस कर दिया है। अब हमें जो है काफ़ी क्लोजली इनको वॉच करना पड़ेगा कि अब यूएसए और चाइना, सॉरी चाइना और ईरान किस आ, कि, किस तरह से आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि यहाँ से फिर एक्सक्लूजन ऑफ इंडिया का जो पॉसिबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा रियलिस्टिक हो जाती है।
तो नेक्स्ट आर्टिकल हमें देखना है the stand off and China's India policy dilemma. ये बहुत ही अच्छा आर्टिकल आज लिखा गया है और अंतरा घोषाल सिंह के द्वारा लिखा गया है। अगर इनकी बात करें तो ये चाइनीज़ जो है स्कॉलर रह चुकी हैं, ताइवान यूनिवर्सिटी में इन्होंने पढ़ाई की है। ये काफ़ी जो है क्लोजली चाइनीज़ न्यूज़पेपर्स और चाइनीज़ मीडिया को देखती हैं और वहाँ से स्क्वायर करने की कोशिश करती हैं कि किस तरह का रिलेशनशिप है इन और किस तरह का माहौल है चाइना के अंदर इंडिया को लेकर के। अब अगर हम बात करें जो हमारे जो इंसिडेंट हुआ था जून पंद्रह को वायलेंट फेस ऑफ में इंडिया और चाइना के ट्रूप्स की वजह से, उससे बहुत कैजुअलिटीज़ हुई हैं दोनों साइड पे और इससे जो हमारे रिलेशनशिप है वो दोनों के इंडिया चाइना के रिलेशनशिप रीसेट हो गए हैं। यहाँ पे अब देखना ये ज़रूरी है, हमने बहुत इंडियन स्ट्रैटेजिस्ट की बात की है कि इंडिया किस तरह से इस चीज़ को देखता है, बट अब देखना ये ज़रूरी है कि चाइना किस तरह से इन इंसिडेंट्स को देखता है। चाइनीज़ अगर हम थिंक टैंक्स की बात करें और चाइनीज़ इंटेलेक्चुअल्स की अगर हम बात करें तो दो तरह के लोग हैं। पहले तरह के लोग जो हैं वो इंडियन वॉचर्स हैं, जैसे कि चाइना के के टॉप इंडियन वॉचर्स हैं, फॉर एग्जांपल लिन मिंगवांग और झांग जियाडोंग, जो कि फुदान यूनिवर्सिटी और ली होंगमेई यूनिवर्सिटी में से बिलोंग और ली होंगमेई हैं। ली होंगमेई आपके जो है Shanghai institution of international studies से बिलोंग करते हैं। तो ये दोनों यूनिवर्सिटीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं, फुदान और S I I S Shanghai international study institution of international studies. इनके जो है टॉप इंडिया वॉचर्स का कहना है कि इंडिया का के साथ जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ था ये कोई एक्सीडेंट नहीं था, ये इनएविटेबल था। ये इनएविटेबल इनएविटेबल इसलिए था क्योंकि इंडिया को का की जो लॉन्ग स्टैंडिंग स्पेकुलेटिव स्ट्रैटेजी है इंडिया चाइना बॉर्डर पर, उस वजह से ये जो है इनएविटेबल था। अब इसका मतलब क्या है, इंडिया की लॉन्ग स्टैंडिंग स्पेकुलेटिव स्ट्रैटेजी, इसका मतलब ये है कि हम जो है आप इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग करने की कोशिश कर रहे हैं जिससे कि हम एलएसी को जो है जस्टिफाई कर सकें और जो अभी ग्राउंड पोजीशन है वो सीमेंट कर सकें, और इसको जो है चाइना अपने अगेंस्ट जाने की बात देखता है। डोकलाम से ले इन इन थिंकर्स का कहना है कि डोकलाम से लेकर के कश्मीर तक इंडिया की जो अन अन अनएंडिंग इंफ्रास्ट्रक्चर आर्म रेस है एलएसी पर, वो उससे बीजिंग थक गया था और उसने इंडिया को जो है एक पार्ट सिखाने की कोशिश की है। तो बेसिकली यहाँ पे ये जो स्ट्रैटेजिस्ट हैं ये अग्री करते हैं कि चाइना जो है, चाइना को पसंद नहीं है इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करे उस एरिया में जहाँ पर चाइना ऑलरेडी कर चुका है। तो बेसिकली इंडिया का ये जो काउंटर मूव है चाइना इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग करना, अपनी सिक्योरिटी को रैंप अप करना, इसको चाइना जो है परसीव करता है एज एज अ थ्रेट या फिर एज अ प्रोवोकेशन। अब आप देखिए, आप, आप हम अपनी कंट्री में अगर अपनी सिक्योरिटी को अगर हम बीफ अप कर रहे हैं तो इसके लिए आप प्रोवोकेट होते हैं, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। अल्टीमेटली हर सोवरेन कंट्री को ऐसा करना पड़ेगा, अदरवाइज जो है चाइनीज़ जो है इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा है और चाइनीज़ हंगर फॉर दूसरों की जो लैंड है उसके लिए जो हंगर है चाइना का वो इतना ज़्यादा है कि हम भी किसी भी दिन हमारे जो टेरिटरीज है उनको चाइना धीरे धीरे निबल अप कर सकता है। इसलिए हमारे स्ट्रैटेजिक एडवांटेज में ये है और स्ट्रैटेजिक पॉलिसी में ये होना चाहिए कि हम अपनी सिक्योरिटी को बीफ अप करें, और इस सिक्योरिटी को बीफ अप करने से चाइना की सेंसिबिलिटीज़ को हर्ट हो रही हैं और इस वजह से चाइना ने ये कोशिश की थी इस बार कि इंडिया को लेसन सिखाएगा। इन लोगों का की आर्ग्यूमेंट है कि चाइना और इंडिया के जो रिलेशनशिप हैं इनका ज़्यादा कोई बड़ा लंबा प्रोस्पेक्ट नहीं है करंट इंटरनेशनल सिचुएशन में। मतलब इन लोगों का, का कहना है कि इंडिया और चाइना लंबे टाइम तक दोस्त नहीं रह सकते हैं या पार्टनर्स नहीं रह सकते हैं। क्यों नहीं रह सकते? क्योंकि इनका कहना है कि इंडिया ऑलरेडी एक क्वासी एलाई है यूएसए का, मतलब यूएसए के अगेंस्ट है इन चाइना। ये यहाँ से क्लैरिटी आती है कि यूएसए को कभी भी अपने पार्टनर के रूप में या एलाई के रूप में या फिर फ्रेंड के रूप में चाइना नहीं देखता है और यूएसए को अपने जो है चैलेंजर के रूप में देखता है। और क्योंकि इंडिया एक क्वासी एलाई है यूएसए का, मतलब कि साफ-साफ जो एलाई नहीं है बट जो एक्टिविटीज़ है इंडिया की वो एक एलाई जैसी है, इस वजह से India by automatically Chinese perception के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली जो है इंडिया चाइना यूएसए के कैंप में आ गया और यहाँ से जो है इस वजह से जो टाइज हैं इंडिया और चाइना की वो कभी भी स्ट्रांग नहीं हो सकती, एट एटलीस्ट तब तक स्ट्रांग नहीं हो सकती जब तक हम यूएसए के साथ एक अच्छी पार्टनरशिप रखेंगे। तो यूएसए चाइना का कहना है कि ग्लोबल लेवल पर जो रीजनल कंपटीशन है वो इंटेंसिफाई हो रहा है और जो पहले का सिस्टम था बायलेटरल डिफरेंसेस का ये क्रम्बल्ड, ये, ये जो है पहले का जो सिस्टम था ये क्रम्बल कर रहा है, बायलेटरल डिफरेंसेस क्रिएट हो रहे हैं। और ऐसे में जो पीरियोडिक वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, मतलब कि इनका कहना है एलएसी पर जो अभी गलवान में कॉन्फ्लिक्ट हुई थी जहाँ पे लोग सोल्जर्स मारे गए हैं, ऐसी कॉन्फ्लिक्ट चलती रहेंगी, ये नया नॉर्मल होगा इंडिया और चाइना की टाइज में। इनका आर्ग्यूमेंट है कि चाइना को अपनी जो स्ट्रैटेजी है उसको रीथिंक करना चाहिए इंडिया के, के विजावी, इंडिया के कंपैरिजन में जो भी स्ट्रैटेजी है, इंडियन स्ट्रैटेजी है चाइनीज़ की, ये हमें दोबारा सोचनी चाहिए। और इसीलिए पीस को मेंटेन कर तभी कर सकते हैं। इनका कहना है कि पीस को वॉर के थ्रू मेंटेन किया जा सकता है। इनका कहना है कि जैसे 1962 में हमने एक बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट की, इंडिया को हरा दिया, इंडिया शांत बैठ गया और इंडिया के साथ जो टाइज़ हैं हमारी अच्छी हो गई थी, तो इसी तरह से हमें दोबारा रीथिंक करना चाहिए, इंडिया के साथ आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट करना चाहिए, इंडिया को हराना चाहिए, जिससे कि इंडिया जो है शांत बैठ जाए और आसानी से चाइनीज़ जो है इन्फ्लुएंस और चाइनीज़ डोमिनेंस को स्वीकार करे। इनका ये भी कहना है कि इस तरह से क्या होगा कि चाइना का जो प्राइमरी कॉन्ट्रडिक्शन है, जो कि चाइना की यूएसए की प्रॉब्लम है, वो भी सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि यूएसए के लिए हाथ पैर जो है इंडिया है। यूएसए की अगर कोई भी पॉलिसी इंडियन ओशियन में होती है उसके लिए इंडिया काफ़ी इंपॉर्टेंट है, साउथ चाइना सी में होती है उसके लिए भी इंडियन नेवी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंडिया का जो टेसिट अप्रूवल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
अब अगर हम चाइना के अंदर की बात करें तो ये इंडिया के रिसर्जेंट इंडिया को कैसे हैंडल करेंगे? रिसर्जेंट इंडिया को हैंडल करने के लिए इनके पास तीन स्ट्रैटेजीज हैं, no weakness, no concession, no detention, defensive defence. मतलब कि ना तो हम वीकेंड करें होंगे अपने आप, ना तो हम जो है कंसेशन देंगे कोई, ना ही हम डिफेंसिव डिफेंस करेंगे। मतलब कि चाइना जो है ऑफेंसिव करना चाहता है इंडिया के ऊपर। चाइना का कहना है कि उसको हर अपॉर्चुनिटी देखनी होगी जहाँ पे इंडिया को क्रैकडाउन कर सके, जहाँ पे भी वो हिट कर सकता है हमें वहाँ पे हिट करे, और इंडिया और चाइना के रिलेशनशिप जो है, जिससे कि जो इंडिया और चाइना का जो रिलेशनशिप है वो इससे ज़्यादा जो है स्टेबल हो जाए हो जाएंगे। जैसे कि मैंने आपको 1962 का एग्जाम्पल दिया। इसके बैकड्रॉप में ये एक रिन्यूड इंटरेस्ट है चाइनीज़ के अंदर कि इंडिया को जो है डीस्टेबलाइज कीजिए, इंडिया का जो बॉर्डर रीजन है वहाँ पे बार बार कॉन्फ्लिक्ट कीजिए, इंडिया के अंदर टेंशन क्रिएट कीजिए अक्रॉस द बॉर्डर, और इंडिया के अंदर जो है इनिशिएटिव लीजिए जिससे कि हम टेरिटरीज़ को सीज कर सकें, मतलब कि वो टेरिटरीज़ को इंडिया की टेरिटरीज़ को सीज कर सकें। इंडिया को इंटरनली वीकन कीजिए, इंडिया के जो माओइस्ट हैं उनको आप सपोर्ट कीजिए, और उसके साथ साथ नागा और सेपरेटिस्ट और जो कश्मीरी सेपरेटिस्ट हैं उनकी फंडिंग कीजिए जिससे कि इंडिया को वीकन किया जा सके। अब कुछ क्रिटिसाइजिंग वॉइसेस भी हैं चाइना में। एक दूसरी जो वॉइस है चाइनीज़ थिंक टैंक की वो कहती है, जैसे कि जैंग योंगिन और यू लोंगयू, इनका कहना है कि जो गलवान वैली के इंसिडेंट है वो, वो इन चाइना की पॉलिसी के अकॉर्डिंग सही नहीं है। उन्होंने कहा ये रिएक्टिव नेचर के थे, ये टिट फॉर टैट अप्रोच के थे और यहाँ पे कोई क्लियर स्ट्रैटेजिक इंटेंट नहीं था। उन्होंने कहा इससे क्या होगा, फाइनली जो एक्सट्रीम नेशनलिज्म है इंडिया के अंदर वो क्रिएट होगा, और इंडिया ऑलरेडी एक डिवाइडेड नेशन है, बट अगर आप इंडिया के साथ इस तरह की स्ट्रैटेजिक दिखाते हैं, स्ट्रैटेजिकली अगर आप इनके अगेंस्ट जाते हैं तो क्या होगा, इंडिया जो है यूनाइट हो जाएगा, और इंडिया के यूनाइट होना जो है चाइना के हित में नहीं है। ये इंडियंस को सबको देखने वाली बात है। चाइनीज़ का कहना है कि अगर इंडिया यूनाइट हो जाता है तो ये इंडिया के हित में नहीं है, मिलिट्रीली ये कॉन्फ्लिक्ट में इंडिया चाइना की जो है डिफीट क्रिएट कर सकता है। उनका कहना है कि जो लोग इंडिया को लेसन पढ़ाना चाहते हैं वो काफ़ी शॉर्ट साइटेड हैं और साइकोलॉजिकली प्रिपेयर्ड नहीं हैं इंडिया की राइज को लेकर के। तो इन लोगों का कहना है कि अगर चाइना के और यूएस, चाइना के और इंडिया के रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, उससे क्या होगा कि इंडिया और चाइना का जो, इंडिया और यूएसए का जो रिलेशनशिप है वो मजबूत होगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़ उनका कहना है कि इंडिया अकेले या फिर बाकी कंट्रीज़ के साथ मिलके चाइना के लिए एंडलेस ट्रबल्स क्रिएट कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर ओपनली हॉस्टाइल इंडिया होगा तो वो हर तरह की पॉसिबल मीन्स को यूज़ करेगा चाइना को जो है प्रिवेंट करने के लिए इंडियन ओशन में आने से। उसके अलावा वो अगर डीकपलिंग हो जाती है इंडिया और चाइना की तो उससे क्या होगा कि कहीं ना कहीं जो रिलेशनशिप है इंडिया के वो एंटी चाइना अलायंस के साथ मजबूत होंगे, जैसे कि यूएसए के साथ, जापान के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ, वियतनाम के साथ, इंडोनेशिया के साथ और बाकी कंट्रीज़ के साथ।
उनका कहना है कि जो एक एंटी चाइना रिलेशनशिप, इस एंटी चाइना की जो अलायंसेस हैं वो मजबूत होंगी। फॉर एग्जांपल जी सेवन, इस तरह की और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस आ सकती हैं जो कि चाइना के इंटरेस्ट को अंडरमाइन करेंगी अगर वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव स्टैंड रखते हैं इंडिया के विज़-अ-वी। इसी तरह की जो सिनेरियोज़ के ऊपर ओपिनियंस देखें तो चाइनीज़ प्रेस में कमेंट्रीज दी गई हैं कि अगर चाइना जो है अपनी रिलेशनशिप इंडिया के, के साथ डाउनग्रेड कर देता है और यूएसए जैसी कर देता है तो उससे क्या होगा, अगर कश्मीराइजेशन किया जाता है इंडिया चाइना बॉर्डर का तो ये कहना आसान है बट करना बहुत डिफ़िकल्ट है। इससे जो हमारी इनकी जो एलएसी पॉलिसी है रीजनेबल, प्रॉफिटेबल और इकोनॉमिक, ये जो है ख़राब हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इंडिया जो है अपने ट्रूप का डिप्लॉयमेंट कर देगा बहुत ज़्यादा एलएसी के ऊपर, इससे जो कॉस्ट है ये चाइना के लिए बढ़ जाएगी, ये अनरीजनेबल हो जाएगा। अगर वहाँ पे भी जो है डेथ होती है और बहुत ज़्यादा अगर काउंटर अटैक्स होते हैं इंडिया के द्वारा तो ये अनरीजनेबल पॉलिसी हो जाएगी और अल्टीमेटली ये प्रॉफिटेबल नहीं रहेगी।
स्ट्रैटेजिकली उनका कहना है कि ये अनवाइज होगा चाइना के लिए कि वो इनिशिएटिव ले और एक कॉम्प्रिहेंसिव मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट करे इंडिया के साथ, जो कि एक खुद बड़ी कंट्री है और जिसके पास एक कंपेरेबल मिलिट्री स्ट्रेंथ है। एनालिसिस जो चाइनीज़ के द्वारा की गई है वो ये है कि चाइना के पास कुछ एडवांटेज हैं। एडवांटेज उनके पास साइकोलॉजिकल एडवांटेज है, इक्विपमेंट को लेकर के एडवांटेज है और लॉजिस्टिक मोबिलाइजेशन वो कर सकते हैं। बट इंडिया के पास भी कुछ स्ट्रैटेजिक एडवांटेज है जो चाइना के पास नहीं है, और वो एडवांटेज है कि इंडिया मल्टीपल फ्रंट्स पे डिप्लॉयमेंट कर सकता है। इंडिया की सप्लाई लाइन जो है काफ़ी अच्छी है, इंडिया के पास प्रैक्टिकल वॉर एक्सपीरियंस है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर इंडिया की जो टोपोग्राफी है ये एडवांटेजियस है और क्लाइमेट जो है ये एडवांटेजियस है एज़ कंपेयर टू चाइना। उसके अलावा अगर डिसएडवांटेज इंडिया के रिमेन, जो इंडिया का मेजर डिसएडवांटेज है वो ये है कि हमारी जो कैपिटल है वो चाइना की बॉम्बिंग रेंज के अंदर लाई करती है। बट उसके साथ साथ अगर आप चाइना की, की डिसएडवांटेज की बात करेंगे तो चाइना की, की डिसएडवांटेज है कि चाइना की जो सप्लाई लाइन है वो बहुत लंबी है। ईस्ट वेस्ट एक्सटेंट चाइना का बहुत लंबा है, इस वजह से जो मोबिलाइजेशन होगा वो काफ़ी डिफिकल्ट हो जाएगा। एक और चीज़ ये है, यहाँ पे इन्होंने क्लियरली नहीं दिया है, ये इंडियंस के लिए मैं बता देती हूँ। देखिए तिब्बत और जिंगजियांग ये चाइना के वेस्ट में लाई करता है और ईस्ट में जो है सेंट्रल मेनलैंड है चाइना का। अब तिब्बत और जिंगजियांग इनकी अगर आप स्ट्रेंथ देखेंगे तो ये माइनॉरिटीज़ के द्वारा बना हुआ है। यहाँ पे उइघुर मुस्लिम्स रहते हैं और यहाँ पे बुद्धिस्ट रहते हैं जो इंडिया के साथ काफ़ी अच्छा जो है सेंसिबिलिटीज़ को शेयर करते हैं। अगर ये हान चाइनीज़, मेनलैंड चाइना में हान चाइनीज़ रहते हैं, तो अगर ये हान चाइनीज़ जो है इधर आने की कोशिश करते हैं और अगर एक आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट होता है इस बॉर्डर पर, वेस्टर्न बॉर्डर पर, तो क्या होगा कि ये जो हान चाइनीज़ हैं इनको पूरा जो माइनॉरिटी का लैंडस्केप है ये फांद करके इधर आना पड़ेगा। मोबिलाइजेशन के वक्त ये खतरा है कि इंटरनल रेबिलियंस हो सकती हैं अगर इंडिया को स्ट्रैटेजिक एडवांटेज किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे मिला तो यहाँ पे इंटरनल रेबिलियंस हो सकती हैं, जिस वजह से चाइनीज़ को जो है मुंह की खानी पड़ सकती है। तो ये एक चाइना के लिए बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है जो चाइना को थोड़ा सा डराता भी है, चाइना को थोड़ा सा इस बारे में अनईजीनेस भी फील होती है। इसीलिए चाइनीज़ कमेंटेटर्स का कहना है कि अगर कॉन्फ्लिक्ट छोटे टाइम पीरियड में एंड हो गई तो इससे तो चाइना का बेनिफिट होगा, बट अगर ये कॉन्फ्लिक्ट लंबे टाइम तक चली तो चाइना जो है डिसएडवांटेजेस रहेगा। उनका कहना है कि अगर युद्ध शुरू होता है तो इंडिया जो है पूरी पूरी कोशिश करेगा कि युद्ध को प्रोलॉन्ग किया जा सके, लंबा खींचा जा सके, और उसके लिए पूरी कोशिश जो है यूएसए पूरी पूरी हेल्प करेगा इंडिया की। इससे जो है अगर इंडिया जीत ना भी पाया और अगर इससे एक स्टेलमेट होता है, एक टाई में अगर जो दोनों साइड के बीच में अगर टाई हो जाती है तब भी जो है वो इंडिया के लिए विक्ट्री के रूप में काउंट होगा और उनका जो हमारा जो नेशनल एक मोरल है वो काफ़ी ज़्यादा अब हाईलाइट होगा, हमारा नेशनल मोरल बूस्ट होगा, जबकि ऑन द कॉन्ट्ररी चाइना का जो नेशनल मोरल है वो डिक्लाइन करेगा और इंडिया, क्योंकि वो इंडिया को डिसाइसिवली बीट नहीं कर पाया। तो ये जो इनके अंदर एक 1962 का ईगो है, ये जो भ्रम है, ये भ्रम भी टूट जाएगा और अल्टीमेटली ये चाइना के लिए बहुत बड़ा मोरल डाउन करने वाला एक लेसन होगा। और इसीलिए in an effort to teach India an lesson, China को डर है कि वो शायद ज़्यादा लूज़ करेगा और गेन उसका कम होने वाला है, ऐसा चाइनीज़ कमेंटेटर्स का कहना है। अब इंडिया के लिए ये हमने क्यों पढ़ा है, इंडिया के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, कुछ चीज़ें हमारे टेकअवेज हैं इस पूरे, आ, इस पूरी रीडिंग से। पहली चीज़ ये है कि चाइना के दोनों कैंप्स ये एग्री करते हैं कि इंडिया के साथ जो बॉर्डर डिस्प्यूट है वो सॉल्व नहीं करनी चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि दोनों लोग ये एग्री करते हैं कि चाइना इंडिया को जो है अगर हम आर्म कॉन्फ्लिक्ट करें या फिर हम जो है स्ट्रैटेजिकली इंडिया को डिसएडवांटेजेस पोजीशन में लेकर के जाएँ, दोनों तरीके से इंडिया को वो एक एडवर्सरी देखते हैं और इंडिया के ऊपर या तो वो आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट करना चाहेंगे या फिर अगर वो दूसरे कैंप के साथ जाते हैं तो इंडिया के लिए ये जो है ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा, क्योंकि ये इंडिया को स्ट्रैटेजिकली घेरेंगे चारों तरफ से, इंटरनल डिसिडेंस क्रिएट करेंगे, पॉलिटिकल ट्रबल्स फोमेंट करेंगे, माओइस्ट माओइस्ट के साथ जो है ट्रबल्स फोमेंट करेंगे। आपको पता भी होगा कि कश्मीर में पीओके में एक ऐसा ग्रुप था जो कि एक्सटिंक्ट हो चुका था, का, काफ़ी जो है खूंखार ग्रुप था, उसकी कहीं से फंडिंग नहीं आ रही थी, वो as a terror group extinct हो गया था। उसके जो है उसके फाउंडर से मिले थे चाइनीज़ अभी और उनको जो है फंडिंग दी जा रही है चाइना के द्वारा। तो चाइना हमारे लिए जो है प्रॉक्सीज को फंड करेगा और इंडिया के अंदर ट्रबल फॉर्मेंट करने की कोशिश करेगा, जिससे कि इंडिया जो है स्ट्रेंथन ना हो पाए। उसके अलावा जो ग्वादर पोर्ट है वहाँ से पर ऑलरेडी उन्होंने जो है चाइनीज़ ट्रूप्स की पोस्चरिंग की हुई है, तो वो इंडियन ओशियन रूट को अपने लिए ओपन करने के लिए इंडिया को एनसर्कल करने की कोशिश करेंगे। चाइनीज़ स्ट्रैटेजिस्ट जैसे कि यिन गुमंग गुमिंग का कहना है कि वॉर विन करने से बेहतर ये होगा कि चाइना जो है एक कॉम्प्रिहेंसिव और ओवरवेलमिंग एडवांटेज को अचीव करे जियोपॉलिटिकल सिचुएशन में, जिसको वॉर ऑल्टर नहीं कर सकता। तो इन सम जिंगोइज्म और रिटोरिक को अगर हम हटा के देखें तब भी चाइना के अंदर एक सीरियस डिलेमा चल रहा है इंडिया को लेकर के। और इंडिया जैसे कि हम हम ये देख सकते हैं कि जो कॉन्ट्रडिक्शंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं चाइना के अंदर, बट अगेन वो अपनी जो इंडियन स्ट्रैटेजीज़ है, हमारी जो वल्नरेबिलिटीज़ हैं, उनको जो है लेवरेज करने की कोशिश करेगा अपने एडवांटेज के लिए। और यहाँ पे इंडिया के पास भी एक एडवांटेज है कि हम भी जो है उनकी वल्नरेबिलिटीज़ को आ, को यूज़ करें अपने बेनिफिट के लिए और उनकी पॉलिसीज़ को समझ के प्रोएक्टिव स्टेप लें।